हेलो, आज हम बना रहे हैं बचे हुए चावल से साबूदाना रोल। इसके लिए मैंने दो बड़े चम्मच मूंगफली को इमाम दस्ते में कूट लिया है। मिक्सी में नहीं चलाया क्योंकि हमें दरदरा चाहिए था। ये एक कटोरी मेरे रात के बचे चावल हैं, इनको भी मैंने इमाम दस्ते में ही कूट लिया है क्योंकि हमें थोड़े से मैशी मैशी से चाहिए, इसलिए सारे चावलों को हमने मिक्सी में कूट के निकाल लिया है। ये हमारे पास एक कप साबूदाना था, इसे हमने दो घंटे के लिए भिगो दिया था, फिर छन्नी पे निकाल कर पानी निचार निकल जाने तक रखा रहने दिया थोड़ी देर। अब इसमें हमने चार छः कड़ी पत्ते, दो तीन हरी मिर्च प्याज, हरी मिर्च कटी हुई और एक प्याज बारीक कटी हुई डाली है। एक छोटा चम्मच Chaat masala डाला है, एक ब्रेड का स्लाइस अभी डाला है। इसको अच्छी तरह से मिला के देखेंगे। इसमें आधा चम्मच अजवाइन डाली है, आधा ही चम्मच ज़ीरा डाला है, आधा चम्मच पिसी लाल मिर्च, आधा चम्मच नमक और तो आधे से भी कम एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स डाले हैं। इसको अच्छी तरह से मिलाया है। अभी इसमें हल्की सी नमी है तो हम इसमें एक और ब्रेड का स्लाइस मिला के डाल देंगे। कड़ी पत्तों को हाथ से तोड़ते हुए डाला है तो इससे बड़ी अच्छी सी खुशबू आएगी इसमें। हमने बारीक काट के नहीं डाले हैं कड़ी पत्ते। एक चौथाई चम्मच हमने हल्दी डाली है। सबको अच्छी तरह से मिलाकर रोल का सा शेप दे दिया है, अंडे का सा शेप। आप अपने पसंद के शेप दे दें, जैसा भी कबाब बना ले जाए। हम सारे मसाले का रोल बना लेंगे सारे। बचे हुए चावलों का ये बड़ा अच्छा यूज़ है, सेहत से भी भरपूर नाश्ता है ये। सारे रोल हमारे तैयार हो गए। अब इनको हम तलेंगे। तीन बड़े चम्मच तेल को हमने कढ़ाई में गरम कर लिया है। मीडियम हीट पर इन रोल्स को डाला है। एक तरफ से सुनहरा क्रिस्पी हो जाएगा तो हम इसको पलटेंगे, दूसरी तरफ से सेकेंगे। सब तरफ से इसको सुनहरा क्रिस्पी हो जाएगा तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे। यह हमारे ब्रेड रोल का ब्रेड के साबूदाना रोल तैयार।